आज हम क्लास सिक्स्थ की chapter number two factors and multiples की वर्कशीट नंबर वन करेंगे। ये जो वर्कशीट मैंने ली है, ये DAV स्कूल्स में जो बुक रिकमेंडेड है उसमें से ली है। Factors and Multiples हम ऑलरेडी फिफ्थ में कर चुके हैं, ये उसका थोड़ा सा एडवांस वर्जन रहने वाला है। तो जिन लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया चैनल प्लीज़ कर लीजिए। थर्ड फोर्थ फिफ्थ मैं ऑलरेडी कंप्लीट कर चुका हूँ Maths. DAV स्कूल्स की जो बुक है उस वही मैंने कवर की है। एंड आज हम फिर शुरू करते हैं chapter two class sixth and worksheet number one. Factors और Multiples थोड़े से रिवाइज कर लेते हैं कि होते ही क्या हैं। अगर मेरे को ये बोल रहा हूँ कि जी कि फोर के Multiples बताइए क्या, तो सिंपल है, फोर का टेबल लिखना शुरू कर दो। फोर वन ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व एंड फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, और इस तरह से आगे बढ़ते जाओ। तो यहाँ पे अगर मेरे को बताना हो कि फोर के Multiples कौन से हैं, तो आंसर ये जो मल्टीप्लिकेशन के बाद जो आंसर आता ना, ये Multiples है। मतलब फोर के Multiples में फोर भी आता है, एट भी आता है, ट्वेल्व भी आता है, सिक्सटीन भी आता है, ट्वेंटी भी आता है, ट्वेंटी फोर भी आता है, और इस तरह से आगे बढ़ते जाओ। जितने भी मतलब फोर के टेबल में जो भी आंसर्स आते हैं वो सारे के सारे एक तरह से फोर के Multiples हैं। ये हो गए जी Multiples. अब आ जाओ Factors पे। तो Factors क्या है? मान लो ट्वेल्व है, ये मैं सब एग्जाम्पल जो ले रहा हूँ आपकी बुक में से ही ले रहा हूँ। अब ट्वेल्व के अगर मेरे को Factors बताने हो कि जी क्या है, तो ट्वेल्व के केस में Factors उसके होंगे वो नंबर्स जो ट्वेल्व को पूरी तरह से डिवाइड करेंगे और डिवीजन के बाद रिमाइंडर ज़ीरो होगा। जैसे अगर मेरे को ट्वेल्व को डिवाइड करना हो तो सबसे पहले मैं ट्वेल्व को ट्वेल्व से डिवाइड कर लेता हूँ। ट्वेल्व वन ज़ा ट्वेल्व, रिमाइंडर ज़ीरो आ गया। तो ट्वेल्व जो है वो ट्वेल्व का ही फैक्टर है। तो ट्वेल्व के Factors लिखने शुरू करूं तो एक तो सबसे पहले ट्वेल्व ही आ गया, एक ट्वेल्व आ गया। अब हम चलते हैं उल्टा ले लेते हैं। ट्वेल्व को मैं वन से डिवाइड कर सकता हूँ, वन ट्वेल्व ज़ा ट्वेल्व, रिमाइंडर फिर ज़ीरो आ गया। तो एक चीज़ याद रख लेना, किसी भी नंबर के दो Factors तो हमेशा ही होंगे, एक तो वो नंबर और एक वन। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है because आगे दो और आ, हमने चीज़ें करनी है वो इसी के ऊपर बेस्ड है। अब हम देखते हैं जी कि इसके अलावा अब ट्वेल्व और कौन-कौन से नंबरों से डिवाइड होता है। तो ट्वेल्व को अगर मेरे को डिवाइड करना तो मैं टू से कर सकता हूँ, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, रिमाइंडर फिर ज़ीरो, तो टू भी एक फैक्टर हो गया। उस तरह से अगर टू है तो फिर सिक्स को भी देख लो, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व हो जाता है, आंसर ज़ीरो, तो सिक्स से भी डिवाइड हो रहा है तो सिक्स भी एक फैक्टर है। फिर उसके बाद आ जाओ जी थ्री से डिवाइड होता है, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, रिमाइंडर ज़ीरो, तो थ्री भी एक फैक्टर आ गया। अब थ्री के बाद फोर को ले लो, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, आंसर ज़ीरो, तो फोर भी एक फैक्टर आ गया। इसके अलावा फिर बचा फाइव, वो तो डिवाइड नहीं करता ट्वेल्व को। उसके बाद सिक्स, सिक्स को हमने ऑलरेडी कंसिडर कर लिया है। अब सिक्स जो है मिडवे है, हाफ है, इसके ऊपर जब जाओगे तो कोई भी नंबर ऐसा नहीं मिलेगा जो ट्वेल्व को पूरी तरह से डिवाइड करे। सेवन एट नाइन टेन कभी भी, इलेवन कभी भी ट्वेल्व को पूरी तरह से डिवाइड नहीं करेंगे। तो हाफ तक ही रहने की ज़रूरत है, मिडल नंबर तक ही देखो, हाफ नंबर तक ही कौन कौन से नंबर है जो किसी भी नंबर को डिवाइड कर सकते हैं। तो ट्वेल्व के जब फैक्टर्स की हम बात करेंगे तो एक तो नंबर खुद आएगा फैक्टर, एक वन होगा, ये तो दोनों बाय डिफॉल्ट होंगे। उसके अलावा फिर आप देख लो कि कौन कौन से और नंबर्स हो सकते हैं जो नंबर को पूरी तरह से डिवाइड करें। तो ये जो है इनको हम बोलेंगे कि ये फैक्टर्स हैं इस नंबर के। So factors are the numbers, factor of a number divides the number exactly with zero as the remainder. तो ये अब मल्टीपल क्या हो गया और फैक्टर क्या हो गया, अब दो चीजें आपको क्लियर होगी। अब हम शुरू करेंगे वर्कशीट। अब पहला क्वेश्चन क्या है, number which have more than two different factors are called. मतलब वो नंबर्स जिनके फैक्टर्स, एक तो वो नंबर तो खुद होगा, एक वन होगा, और इसके अलावा भी कोई ना कोई और नंबर होना चाहिए जो उस नंबर को पूरी तरह से डिवाइड करे। So number which have more than two different, देखो टू फैक्टर्स, टू नंबर्स तो हमेशा ही रहेंगे जो फैक्टर होंगे किसी भी नंबर के, एक तो वो नंबर इटसेल्फ और एक वन। अब दो से ज्यादा अगर फैक्टर्स आ जाएं तो उन नंबर्स को हम क्या बोलते हैं। तो कॉम्पोजिट नंबर जो है उसकी डेफिनेशन देखो क्या है, a number which has more than two different factors is called a composite number. अब जैसे 12 है, 12 के मोर देन टू फैक्टर्स थे, एक तो 12 था, एक 1 था, उसके अलावा 6, 2, 3, 4, सो दो से ज़्यादा उसके फैक्टर्स थे, दो से ज़्यादा नंबर्स ऐसे थे जो उस नंबर को डिवाइड करते थे पूरी तरह से। तो ऐसे नंबर्स जिनके दो से ज़्यादा फैक्टर्स होंगे उनको हम कॉम्पोजिट नंबर्स बोलते हैं। जैसे अब एग्जांपल 4 ले लेते हैं। 4 को अगर हम देखें फैक्टर कौन कौन से हैं 4 के, एक तो 4 खुद होगा, एक 1 होगा, उसके अलावा 4 डिवाइड होता है 2 से भी, तो 4 के दो से ज़्यादा फैक्टर हो गए, तो इसलिए वो 4 भी जो है कॉम्पोजिट नंबर ही गिना जाता है।
अब बी पार्ट पे आ जाते हैं। अब बी पार्ट क्या है? Number which are not divisible by any number, any other number except one and the number itself are called. देखो अब ये वाली बात क्या आ गई कि वो नंबर्स जो सिर्फ और सिर्फ या तो वन से डिवाइड होएँगे या फिर वो नंबर खुद ही उनको डिवाइड करेगा। जैसे हमने एग्जांपल लिया थ्री का, अब थ्री को डिवाइड करें तो किस किस नंबर से डिवाइड कर सकते हैं? एक तो थ्री से कर सकते हैं, एक वन से कर सकते हैं। इसके अलावा थ्री और किसी चीज़ से डिवाइड होता है? आंसर इज नो। डिवीजन जो है वो कंप्लीट होनी चाहिए, रिमाइंडर जीरो होना चाहिए, ठीक है। तो आंसर इज नो। तो नंबर थ्री जो है वो यहाँ वन से डिवाइड होगा या वो खुद अपने आप थ्री से डिवाइड होगा। तो ये उन नंबर्स के बारे में बात हो रही है। Number which are not divisible by any other number except one and the number itself are called. अब ये वाले जो नंबर्स हैं इनको क्या बोला जाता है? इनको बोला जाता है जी prime numbers. A number which has only two different factors, मतलब ये वो नंबर्स हो गए जिनके सिर्फ दो फैक्टर्स होते हैं, एक तो वन एंड दूसरा द नंबर इटसेल्फ। ये इन वाले जो नंबर्स होते हैं इनको क्या कहते हैं? इनको हम बोलते हैं प्राइम नंबर्स। तो क्वेश्चन नंबर बी का जो आंसर है वो क्या है? Prime numbers. अब सी पार्ट पे आ जाते हैं। सी पार्ट का क्वेश्चन क्या है? One is neither dash nor composite. तो अभी हमने दो तरह के नंबर्स देखे हैं, एक तो प्राइम नंबर्स और एक कॉम्पोजिट नंबर्स। प्राइम नंबर्स कौन से नंबर्स हैं? जिनके कम से कम दो Factors तो हों, एक तो वन और एक नंबर खुद। और कॉम्पोजिट क्या है? जिसके दो से ज़्यादा Factors हों, मतलब दो से ज़्यादा नंबर्स हों जो उस नंबर को डिवाइड करें। जैसे ट्वेल्व था, ट्वेल्व को डिवाइड ट्वेल्व भी करता था, वन भी करता था, सिक्स भी करता था, मतलब मोर देन टू नंबर्स उसको डिवाइड कर रहे थे, तो वो कॉम्पोजिट नंबर्स थे। तो अब आ जाती बारी वन की। वन के कौन से Factors हैं भाई? वन को डिवाइड करेंगे तो किससे डिवाइड होगा? वन से ही होगा। So one is getting divided by only one number and that is one itself. वो दो नंबर से डिवाइड नहीं हो रहा है, उसके दो Factors नहीं है। तो ये सी क्वेश्चन क्या है? One is neither prime nor composite. तो आंसर इसका क्या है?
prime. One ना प्राइम नंबर है और ना ही वो कॉम्पोजिट नंबर है। अब डी पार्ट पे आ जाते हैं। Six is a composite number as it has dash factors. अब सिक्स के फैक्टर्स कितने हैं, मतलब हमें ये ढूंढना है सिक्स कितने नंबरों से डिवाइड हो सकता है। तो चलो जी सिक्स को अब हम डिवाइड करना शुरू करें। तो सबसे पहले वन से शुरू करते हैं। वन सिक्स सिक्स डिवाइड होता है, रिमाइंडर ज़ीरो है, तो one is a factor of a six, कोई शक नहीं। ये तो हमने वैसे भी सीखा कि वन और एक नंबर इटसेल्फ अपना आपका फैक्टर ज़रूर होगा। तो अब आ जाओ टू पे, सिक्स को डिवाइड करते हैं टू से, टू थ्री ज़ा सिक्स होता है, रिमाइंडर ज़ीरो है, तो टू भी फैक्टर आ गया। अब आ जाओ थ्री पे, सिक्स से डिवाइड करो थ्री को, थ्री टू ज़ा सिक्स, ये भी डिवाइड करता है, थ्री भी फैक्टर आ गया। अब आज जो फोर से डिवाइड होगा सिक्स, आंसर इज नो, पूरी तरह से नहीं डिवाइड होगा। फाइव से होगा सिक्स डिवाइड नहीं, तो अब फिर रह क्या गया, बचा है सिक्स। अब सिक्स से तो डिवाइड होगा ना भाई, नंबर जो है अपने आप से तो डिवाइड तो होगा ही ना। तो सिक्स सिक्स ज़ा सिक्स वन ज़ा सिक्स, और सिक्स में से सिक्स के तो रिमाइंडर ज़ीरो, तो फैक्टर एक जो है सिक्स का एक और क्या आ गया सिक्स इट सेल्फ। तो कितने फैक्टर्स निकल के आ रहे हैं, one two three and four. तो सिक्स के अब कितने फैक्टर्स हो गए, फोर। तो आंसर क्या है, फोर। अगला क्वेश्चन क्या है, E question is dash is the only even prime number. भाई एक तो पहली बात है कि हमें वो नंबर ढूंढना है कि जो प्राइम हो और दूसरा वो इवन भी होना चाहिए। तो पहली बात है प्राइम नंबर्स कौन से होते हैं, प्राइम नंबर्स वो होते हैं जो या तो वो खुद अपने आप से डिवाइड होते हैं या वो वन से डिवाइड होते हैं। तो अब हम ऐसा नंबर ढूंढेंगे, पहली चीज जो कि इवन हो और साथ में वो प्राइम भी हो। तो अब शुरू करते हैं फिर इवन नंबर से और ढूंढना शुरू करते हैं। सबसे पहला इवन नंबर कौन सा होएगा, वो होएगा टू। तो क्या ये प्राइम है? तो देखोगे टू के फैक्टर्स अब कौन कौन से हैं। देखो एक तो टू तो डिवाइड होएगा वन से, बिल्कुल होगा, और टू डिवाइड होएगा टू से भी। अब इसके अलावा कोई और नंबर है जिससे टू डिवाइड होता है? तो आंसर इज नो। तो इसके सिर्फ दो ही फैक्टर्स हैं, तो that means it is a prime. तो टू जो है इवन भी है और वो प्राइम भी है, तो ये वो नंबर है which is even and as well as it is a prime. तो हमें फिर ई क्वेश्चन का आंसर मिल गया है। ई क्वेश्चन क्या था, dash is the only even prime number. देखो उसके बाद टू के बाद इवन नंबर आता है फोर, फोर के भी देखोगे तो कम से कम तीन फैक्टर्स तो हैं ही हैं, वन टू एंड फोर। और फिर सिक्स में चले जाओगे उसके और फैक्टर्स बढ़ जाएंगे, तो एट के भी फैक्टर्स अलग अलग हैं। तो इवन नंबर और वो प्राइम भी है, वो सिर्फ एक ही है और वो है टू। अब उसी तरह से आ जाओ तो स्मॉलेस्ट प्राइम नंबर इज, अब स्मॉलेस्ट प्राइम नंबर कौन सा आ गया? सबसे पहले शुरू करते हैं वन से। क्या वन प्राइम है? आंसर इज नो। रीजन क्या है? वन के फैक्टर्स अगर हम ढूंढेंगे तो वन का फैक्टर सिर्फ और सिर्फ एक आता है और वो है वन इटसेल्फ। वन का फैक्टर सिर्फ एक है, इसके दो फैक्टर्स नहीं है, तो इस वजह से इट इज़ नॉट अ प्राइम। तो उसके बाद आ जाओ टू पे, तो क्या टू प्राइम है? आंसर इज यस, अभी हमने पिछले क्वेश्चन में किया है। तो फिर इस क्वेश्चन का आंसर क्या हुआ? The smallest prime number is two, ये है आंसर। अब ये क्वेश्चन नंबर जी क्या है? The smallest composite number is. अब कॉम्पोजिट नंबर कौन से होते हैं? जिसके दो से ज़्यादा प्राइम, दो से ज़्यादा फैक्टर्स हों, मतलब जो कम से कम दो से ज़्यादा नंबरों से डिवाइड होता हो। तो स्मॉलेस्ट चाहिए एंड कॉम्पोजिट भी चाहिए। तो पहली बात स्मॉलेस्ट अब हम शुरू करेंगे वन से। वन तो देखो जी ना प्राइम है ना वो कॉम्पोजिट है, तो इसको छोड़ दो। फिर टू पे आ जाओ, टू देखो भी हमने किया था, ये प्राइम है, इसको भी छोड़ दो। थ्री पे आ जाओ, थ्री जो है इसके फैक्टर्स अगर देखें तो क्या क्या है, एक तो वो वन से डिवाइड होगा, एक थ्री से डिवाइड होगा, इसके अलावा वो किसी और से नहीं डिवाइड होता, तो थ्री भी जो है वो प्राइम है। तो थ्री के बाद अब बारी आ जाती फोर की। अब फोर के फैक्टर्स ढूंढो क्या, एक तो वन और एक फोर, ये दो फैक्टर तो वन इस किसी भी नंबर के मतलब होएंगे होएंगे। तो फोर के फैक्टरों में एक वन और एक फोर तो कहीं भी नहीं गया, ये तो है ही है। इसके अलावा फोर किससे डिवाइड होता है? फोर डिवाइड होता है टू से। तो ये जो है ये कॉम्पोजिट नंबर है, और जो कॉम्पोजिट नंबर शुरू हो रहे हैं वो कहाँ से शुरू हो रहे हैं? वो फोर से शुरू हो रहे हैं। तो स्मॉलेस्ट कॉम्पोजिट नंबर क्या आया? वो आया जी फोर। अब आ जाए जी एच पे, स्मॉलेस्ट ऑड कॉम्पोजिट नंबर क्या है? एक तो वो नंबर जो होना चाहिए ऑड होना चाहिए, दूसरा वो कॉम्पोजिट भी होना चाहिए, मतलब उसके दो से ज़्यादा फैक्टर्स होने चाहिए। तो ऑड नंबर्स ही हमें ढूंढना है, तो ऑड नंबर से शुरू कर लेते हैं। वन ना वो कॉम्पोजिट है ना वो प्राइम है, इसको छोड़ो। इसके बाद थ्री, ये प्राइम है बिकॉज इसके सिर्फ दो ही फैक्टर्स हैं। फिर फाइव, इसको भी छोड़ दो बिकॉज इसके भी दो फैक्टर्स हैं, वन और फाइव, इसके अलावा फाइव किसी से डिवाइड नहीं होता। सेवन, ये भी प्राइम नंबर है बिकॉज इसके भी दो ही फैक्टर्स हैं, वन और सेवन, इसको भी छोड़ो। अब आ जाओ नाइन पे। नाइन के कौन कौन से फैक्टर हैं? देखो एक वन और एक नाइन तो कहीं नहीं गए, ये तो होने ही होने हैं। इसके अलावा नाइन किसी से डिवाइड होता है तो आंसर इज थ्री। तो ये क्या हो गया, nine is composite and at the same time it is odd also. तो ये कॉम्पोजिट नंबर भी है और ऑड नंबर भी है। तो स्मॉलेस्ट क्वेश्चन क्या था? Smallest odd composite number is, answer is nine. अब अगला क्वेश्चन क्या है? The greatest two digit prime number. देखो, एक तो हमें प्राइम नंबर ढूंढना है और दूसरा वो टू डिजिट होना चाहिए एंड वो ग्रेटेस्ट टू डिजिट होना चाहिए। तो फिर हमें अगर ये ढूंढना है तो ग्रेटेस्ट टू डिजिट नंबर पहली बात है कौन सा है? ग्रेटेस्ट टू डिजिट नंबर है जी 99। अब जो 99 है, is it prime? The answer is no, because इसके फैक्टर्स ढूंढोगे एक तो 99 और एक 1 तो है ही है, इसके अलावा जो है वो 9 भी फैक्टर बनता है, 11 भी बनता है, तो 99 जो है वो कॉम्पोजिट नंबर है। इसके बाद आ जाओ 98 पे, 98 तो इवन नंबर है, ये तो जी भूल जाओ, इसके तो बहुत सारे फैक्टर्स निकल आएँगे। इसके बाद आ जाओ 97। अब 97 के कौन कौन से फैक्टर्स हैं? एक तो 1 और एक 97 तो होंगे होंगे, इसके अलावा कोई फैक्टर बनता है? ये 3 से डिवाइड होगा? नहीं। 7 से होता है? नहीं। तो फिर 97 is a prime number and it is two digit, और अब हमें कोई डाउट नहीं है कि ये ग्रेटेस्ट भी है। तो 97 is the answer. Question number two क्या है? Are the following numbers prime और composite, show by finding the factors. तो पहली बात है कि हमारे को ये बताना है कि ये जो नंबर्स हैं हमारे को दिए गए हैं कि ये कॉम्पोजिट हैं कि या प्राइम है, बट इसमें एक इंपॉर्टेंट चीज़ उन्होंने डाल दी है, वो है show by finding the factors. तो वो एक लंबा काम हो गया। अगर तो सिंपल हमें ढूंढना होता तो कोई बात ही नहीं थी, फिर तो हम वैसे ही बता देते कि भैया प्राइम नंबर है कि कॉम्पोजिट है। अब सबसे पहले जो है 9 दिया है, हम 9 के फैक्टर्स अब क्या क्या आ जाएँगे? 9 आएगा, एक 1 आएगा, इसमें तो कोई सेकंड थॉट नहीं, और इसके अलावा 3 आता है, तो ये कौन सा हो गया? ये हो गया कॉम्पोजिट। अब इसके बाद अगर हम देखें जितने भी हमारे को इवन नंबर्स दिए गए हैं, 48 ले लो, 96 ले लो, इसके बाद ये 78 ले लो, ये देखो इसमें कोई सेकंड थॉट ही नहीं है, ये सारे के सारे जो हैं ये कॉम्पोजिट हैं, बिकॉज 48 अपने आप से ही डिवाइड होगा और 1 से भी होगा। तो उसके अलावा 48 चूंकि ये इवन नंबर है तो ये कम से कम 2 से ज़रूर डिवाइड होगा।
तो आंसर इनका 48 का 96 का और 78 का यही है कि ये तीनों ही कॉम्पोजिट नंबर्स हैं बिकॉज़ इसके दो से ज़्यादा फैक्टर्स हैं। बट हमारे को जब सम करना है तो हमें सम जब करना है तो इसके फैक्टर्स हमें ढूँढने पड़ेंगे। तो अब 48 के जैसे फैक्टर्स अगर हम ढूँढने निकलेंगे तो पहली बात है जी 48 के जो फैक्टर्स दो तो स्ट्रेट वे आ जाते हैं, एक वन और एक 48 अब इसके अलावा जो 48 को अगर आप डिवाइड करना शुरू करो, टू से करो, टू टू ज़ा फोर, एट नीचे आ गया, टू फोर ज़ा एट, ये भी ज़ीरो हो गया। तो एक जो है ट्वेंटी फोर भी फैक्टर निकल के आ गया और एक टू भी निकल के आ गया। उसी तरह से अब आ जाओ फोर्टी एट का फोर से डिवाइड होता है, फोर वन ज़ा फोर, ज़ीरो एट, फोर टू ज़ा एट, तो ये भी आ गया। तो फोर का एक फैक्टर, सॉरी फोर्टी एट का एक फैक्टर फोर भी आ गया और एक ट्वेल्व भी आ गया। उसी तरह से आप फोर्टी एट का फैक्टर आप ढूंढो, थ्री है क्या? थ्री वन ज़ा थ्री, वन यहाँ पे आ गया और एट नीचे आ जाएगा, तो थ्री सिक्स एटीन, ये भी रिमाइंडर ज़ीरो है। तो फिर इसका जो फैक्टर है एक थ्री भी बनता है और एक सिक्सटीन भी बनता है, बिकॉज़ फोर्टी एट जो है थ्री से भी डिवाइड होगा और फोर्टी एट से भी डिवाइड होगा, थ्री से भी डिवाइड होगा और सिक्सटीन से भी डिवाइड होगा। तो ये भी दो फैक्टर्स इसके बन जाते हैं। अब इसी तरह से फोर हमने ऑलरेडी ले लिया है, फाइव तो नहीं करेगा डिवाइड फोर्टी एट को, सिक्स करेगा प्रॉबेबली यस। फोर्टी एट को अगर हम सिक्स से डिवाइड करें तो सिक्स एट ज़ा फोर्टी एट होता है। तो फिर इसके दो फैक्टर्स और निकल के आ गए हैं, एक सिक्स भी है और एक एट भी है, तो ये भी फैक्टर्स बन गए इसके। तो वैसे तो हमारा आंसर यहीं पे आगे ख़त्म हो जाना चाहिए, बिकॉज़ हमें ये ढूंढना है कि ये कॉम्पोजिट है कि ये प्राइम है, बिकॉज़ चूंकि यहीं पे इसके दो से ज़्यादा फैक्टर्स बन जाते हैं तो आंसर यहीं पे ख़त्म हो जाता है। तो उसके अलावा अगर आप देखोगे नाइन भी नहीं है, टेन इलेवन भी नहीं है, ट्वेल्व हम ऑलरेडी ले चुके हैं, थर्टीन नहीं आएगा, फोर्टीन भी नहीं होगा, फोर्टीन के टेबल में फोर्टीन टू ज़ा ट्वेंटी एट, फोर्टीन थ्री ज़ा फोर्टी टू होता है, नहीं आएगा, फिफ्टीन भी नहीं आएगा, सिक्सटीन हम ऑलरेडी ले चुके हैं, सेवनटीन एटीन नहीं। अब मोटा मोटा यही सारे फैक्टर्स इसके फोर्टी एट के निकल के आते हैं। तो फिर इसको हम क्या डिक्लेयर करेंगे कि ये कॉम्पोजिट नंबर है। अब इस तरह से ये इतना लंबा सम हो जाएगा। इसके बाद आ जाओ जी, अगला नंबर क्या है? अगला नंबर है 89। अब 89 क्या है? 89 के दो फैक्टर्स तो बनेंगे, 1 और 89 खुद। इसके अलावा क्या 89 किसी नंबर से डिवाइड होता है? आंसर इज नो, 89 और किसी से नहीं डिवाइड होता, तो 89 के सिर्फ दो ही फैक्टर्स हैं। तो फिर इसको हमें कोई सेकंड थॉट नहीं है डिक्लेयर करने में कि ये प्राइम नंबर है। इसके बाद 96 और 78 जो दो दिए गए हैं, ये देखो सीधे सीधे कॉम्पोजिट है, पर इनको आपको खुद करना है, जैसे मैंने पहले आपको 48 करके दिखाया था। इसके बाद लास्ट में आ जाता है 101। अब 101 के दो फैक्टर्स तो देखो सीधे सीधे बनेंगे, एक 1 और एक 101। ये दो नंबरों से तो ये हमेशा ही डिवाइड होगा। इसके अलावा 101 डिवाइड होता है किसी से? 2 से नहीं होगा, 3 से भी नहीं होता है, तो फिर 100 एंड देखोगे, मतलब कोई भी नंबर देख लो और कोई नंबर 101 को डिवाइड नहीं करता, तो 101 भी जो है वो प्राइम नंबर है। क्वेश्चन नंबर 3 क्या है? Write down the first 10 prime numbers. पहले 10 जो हैं प्राइम नंबर्स हमने लिखने हैं। देखो जो पहला प्राइम नंबर है वो कौन सा होता है? वो होता है 2, बिकॉज 1 जो है ना वो प्राइम है ना वो कॉम्पोजिट है। अब 2 के बाद 3 is also prime because 3 सिर्फ 1 और 3 से डिवाइड होता है। 4 प्राइम है नहीं। अब जितने भी इवन नंबर्स आएंगे वो कोई भी प्राइम नहीं है, तो इनको तो हम सीधा छोड़ देंगे। सिर्फ 2 ही एक इवन नंबर है जो प्राइम भी है और इवन भी है। इसके बाद 5 प्राइम है, बिल्कुल है, बिकॉज ये सिर्फ 5 से और 1 से डिवाइड होता है। 7 भी है प्राइम बिकॉज वो 7 और 1 से डिवाइड होता है। 9 नहीं है, 9 कॉम्पोजिट है बिकॉज नाइन तीन, नाइन के तीन फैक्टर्स बनते हैं। 11 is a prime number, 13 is a prime number, 15 prime नहीं है, छोड़ दीजिए बिकॉज 15 के फैक्टर्स 2 से ज़्यादा बनते हैं। 17 प्राइम है, बिल्कुल है। 19 क्या प्राइम है, बिल्कुल है, बिकॉज 17 और 19 के भी जो है दो ही फैक्टर्स हैं। इसके बाद 21, इसके भी मल्टीपल फैक्टर्स हैं, इसको भी छोड़ दो बिकॉज इसके 3 और 7 भी जो है फैक्टर्स बनते हैं। फिर 23 है, 25 नहीं है, 27 नहीं है, 29 है प्राइम नंबर। वैसे इसके दो ही फैक्टर्स हैं, तो अब गिने कितने हो गए, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 और 10। तो फर्स्ट 10 प्राइम नंबर्स कौन से हैं, वो ये वाले हैं। अब क्वेश्चन नंबर 4 क्या है, write down all the prime numbers between 50 to 110। Prime numbers 50 से लेके 110 तक हमने ढूंढने हैं।
देखो, इसमें एक चीज़ तो बड़ी सिंपल है, जितने भी इवन नंबर्स हैं वो तो प्राइम नहीं है, तो उनको तो आप स्ट्रेट वे छोड़ दो। 50, 52, 54, 56, 58, ये सब छोड़ दो, बिकॉज ये टू से तो डिवाइड होंगे होंगे, तो ऑब्वियसली ये प्राइम नहीं हो सकते, ये कॉम्पोजिट है। अब इसके बाद आ जाती है बारी ऑड नंबर्स की। अब हमें ऑड नंबर्स को देखना है। तो ऑड नंबर्स में एक चीज़ याद रख लेना, जितने भी ऑड नंबर्स जो फाइव से एंड होंगे, जैसे 55, 65, 75, 85, इनको भी छोड़ दो, बिकॉज ये कम से कम फाइव से तो डिवाइड होंगे होंगे, तो ये प्राइम नहीं हो सकते, ये सारे के सारे कॉम्पोजिट होंगे। तो अब बच जाते हैं वो ऑड नंबर्स जो फाइव के बगैर हैं, तो उनको हमने एक्सपेरिमेंटल अब देखना है। तो हर सीरीज में जैसे फिफ्टीज़ की लाइन में देखेंगे तो 51, 53, 57, 59, अब इनमें से देखना है कि हमारे को कौन सा कॉम्पोजिट और कौन सा ऑड है। तो पहले तो सीधा सीधा इनको थ्री से डिवाइड करके देख लो कि थ्री से डिवाइड कोई होता है नंबर। तो अगर 51 देखोगे, 51 जो है डिवाइड होता है 17 से, तो ये भी फिर प्राइम नहीं हो सकता, ये कॉम्पोजिट है। 53 प्राइम है, ये थ्री से डिवाइड नहीं होता है, और मेरा ख्याल है किसी से भी नहीं होता, ये सिर्फ 53 और वन से डिवाइड होता है। तो एक 53 तो इसमें से आ गया, जो कि हमारे को एक प्राइम नंबर मिल गया। अब आ जाओ 57 पे, 57 भी देखो थ्री से डिवाइड होता है, यस 19 से जाता है, तो ये भी जो है प्राइम नहीं है। तो इसके बाद क्या बचा, 59, ये प्राइम है, बिकॉज ये मेरा नहीं ख्याल है किसी और से डिवाइड होता है, सिवाय 53 और 1 के छोड़ दे तो, तो ये एक प्राइम नंबर है। इसी तरह से भाई अब सिक्सटीज़ की सीरीज़ में आ जाओ, 61, 63, 65 हम नहीं लेंगे बिकॉज वो कॉम्पोजिट है, उसको छोड़ देते हैं, जो 5 से एंड हो रहा है उसको छोड़ देते हैं। तो उसके बाद 67 और फिर 69। अब 69 छोड़ दो बिकॉज ये तो सीधा सीधा 3 से दिख रहा है कि ये 3 से डिवाइड होगा। उसके बाद आ जाओ 67 पे, 67 पे 67 जो है ये भी किसी से डिवाइड नहीं होता है, बिकॉज जो 63 है वो तो 7 से डिवाइड होता है, तो इसको भी छोड़ दो। तो 67 जो है वो भी प्राइम में आएगा और सिक्सटी वन भी प्राइम में आएगा बिकॉज़ ये दोनों भी किसी और नंबर से डिवाइड नहीं होते। तो अभी तक हमारे को कौन कौन से नंबर मिल गए हैं? फिफ्टी थ्री, फिफ्टी नाइन, फिर सिक्सटी वन और फिर सिक्सटी सेवन, ये चार नंबर मिल चुके हैं। अब आगे बढ़ते हैं। ज़रा ये क्वेश्चन मेरे को ना आपको छोड़ देना चाहिए था करने के लिए। फिर सेवेंटीज़ की सीरीज़ में आ जाओ, वही seventy one, seventy three, seventy seven और सेवेंटी नाइन। देखो सेवेंटी सेवन तो नहीं होगा बिकॉज सेवेंटी सेवन तो पता ही है कि सेवन से डिवाइड होगा और इलेवन से भी डिवाइड होता है। सेवेंटी सेवन और वन तो ये तो कॉम्पोजिट है, इसको छोड़ दो। इसके अलावा अब ये बचे तीन नंबर्स, ये मेरे ख्याल से तीनों ही प्राइम है बिकॉज ये थ्री से भी ये इसको डिवाइड नहीं कर पाएंगे, ये भी नहीं जाएगा और मेरा ख्याल है ये भी नहीं जाएगा। मतलब मैं अंदाज़ा ही लगा रहा हूँ, बट मेरे हिसाब से इसमें ये सेवन से भी नहीं होगा, नाइन से भूल जाओ, इलेवन से भी नहीं होगा, थर्टीन से भी नहीं होगा। तो हाँ, ये तीन डिजिट्स, तीन नंबर जो हैं सेवेंटी वन, सेवेंटी थ्री और सेवेंटी नाइन, सेवेंटीज़ की जो है लाइन है उसमें से आ जाएंगे। उसी तरह से एटीज़ में आ जाओ, एटी वन, एटी थ्री, एटी सेवन और एटी नाइन। देखो एटी वन तो नाइन से जाता है, इसको छोड़ो। उसके अलावा एटी सेवन जो है, हाँ ये थ्री से जाता है, इसको भी छोड़ दो। और फिर बचे कौन से, एटी थ्री और एटी नाइन, ये दो प्राइम है, एटी थ्री और एटी नाइन। अब आ जाओ ninety one, ninety three, ninety seven और नाइन्टी नाइन। नाइन्टी नाइन तो छोड़ दो, नाइन और इलेवन से फिर थ्री से भी जाएगा, ये छोड़ देते हैं। तो ये जो है ये थ्री से जाएगा, थ्री थ्री ज़ा नाइन और थ्री वन ज़ा थ्री, तो थर्टी वन इंटू थ्री ये जाता है। नाइन्टी सेवन जो है ये थ्री से नहीं डिवाइड होता, ये आपका ये मेरा ख्याल है किसी और से नहीं डिवाइड होता। नाइन्टी वन आ जाओ, नाइन्टी वन ये सेवन से जाता है, सेवन वन ज़ा सेवन, ट्वेंटी वन, सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन, तो ये थर्टीन के साथ जाता है, ये भी नहीं होगा बिकॉज ये सेवन से डिवाइड होता है। तो बचा कौन सा, नाइन्टी सेवन। तो यहाँ नाइन्टीज़ की सीरीज़ में से नाइन्टी सेवन ही बचता है। उसके बाद आ जाते हैं हंड्रेड्स की सीरीज़, hundred and one, hundred and three, hundred and seven और हंड्रेड एंड नाइन।
इसमें मेरे ख्याल से ये सारे ही आ जाएंगे। ये भाई जी, ये ये सारे के सारे नंबर जो हैं किसी के टेबल में नहीं आते हैं, ना थ्री के टेबल में आते हैं, ना ये सेवन, ना ये इलेवन, ये सारी आएंगे। तो ये हैं आपके फिफ्टी से लेके हंड्रेड टेन में प्राइम नंबर्स, जो या तो अपने आप से डिवाइड होएंगे या वन से डिवाइड होएंगे। तो ये हमारा आंसर है। क्वेश्चन नंबर फाइव क्या है? Number lies between two thousand and two thousand seventy and has five in its ones place. ठीक है जी, इज इट प्राइम और कॉम्पोजिट नंबर? अब जो नंबर है वो बोल रहे हैं कि टू थाउजेंड और टू थाउजेंड सेवेंटी के बीच में लाई करता है और उसके जो है वंस पोजीशन पे फाइव है। तो कौन कौन से नंबर हो गया जी? टू थाउजेंड फाइव हो गया, टू थाउजेंड फिफ्टीन हो गया, टू थाउजेंड ट्वेंटी फाइव हो गया। वंस पोजीशन पे फाइव होना ज़रूरी है। तो इज इट अ प्राइम और अ कॉम्पोजिट? देखो सिंपल सी बात है, जहाँ पे वंस पोजीशन पे फाइव आ जाएगा ना वहीं पे रुक जाओ, वो कॉम्पोजिट नंबर्स हैं। बिकॉज एक तो जैसे अब मैं एग्जांपल ले लेता हूँ टू थाउजेंड फाइव का, इसके फैक्टर्स अगर हम देखेंगे तो एक वन होगा, एक टू थाउजेंड फाइव होगा, और जो मर्जी कर लो, चूंकि एंड में फाइव है तो फाइव तो इसका फैक्टर होगा ही होगा। तो any number which ends with five by default is a composite number. तो इसका आंसर है कि it is a composite number because ones place पे अगर फाइव है तो it is always divisible by five. Question number six जो है ये मेरा दिल कर रहा है ये बिल्कुल छोड़ दूं, ये आप करो। List the first five multiples of, पहले ट्वेंटी फाइव का देना है, फिर सेवनटीन का, फिर हंड्रेड का, फिर फोर्टी वन का। करना कुछ नहीं है, इनका टेबल जो है वो बनाना शुरू कर दो। जैसे अब ट्वेंटी फाइव है तो ट्वेंटी फाइव का टेबल क्या होगा, ट्वेंटी फाइव वन ज़ा क्या है ट्वेंटी फाइव, तो ट्वेंटी फाइव का एक मल्टीपल तो ट्वेंटी फाइव खुद हो गया, टू ज़ा फिफ्टी, ट्वेंटी फाइव थ्री ज़ा सेवेंटी फाइव। ये मैं सिर्फ आपको एक करके दिखा रहा हूँ, बाकी मैं नहीं करूँगा। हंड्रेड एंड ट्वेंटी फाइव फाइव ज़ा वन ट्वेंटी फाइव, तो पांच Multiples जो ट्वेंटी फाइव के हैं वो ये निकल के आते हैं, जो आंसर आएगा आपको इस टेबल में। इस तरह से आप सेवनटीन का करोगे, इसी तरह से हंड्रेड का करोगे और इसी तरह से आप फोर्टी वन का करोगे। तो इन केस ऑफ ट्वेंटी फाइव Multiples क्या क्या बने, twenty five, fifty, seventy five, hundred and hundred and twenty five. अब क्वेश्चन नंबर सेवन क्या है, list all the multiples of fifteen between fifty to hundred.
हमें Multiples 15 के बताने हैं कौन कौन से आते हैं जो 50 और 100 के बीच में है। देखो ऐसे सम्स में ना, <clears throat> चूंकि ये बहुत दूर तक का तो नंबर मांगा नहीं है, तो आप 15 का टेबल ही लिख लो। 15 वन ज़ा 15, 15 टू ज़ा क्या हो गया 30, 15 थ्री ज़ा क्या हो गया 45। अब ये तीनों ही जो है 50 के नीचे हैं, तो इनको तो हम स्ट्रेट अवे कर देंगे रिजेक्ट, ये हमारे किसी काम के नहीं है Multiples। अब आ जाओ 15 फोर ज़ा क्या है 60, 15 फाइव ज़ा क्या है 75, 15 सिक्स ज़ा क्या है 90, और 15 जो है सेवन ज़ा क्या है 105। अब ये 100 क्रॉस कर गया तो हमें उसके आगे कुछ नहीं चाहिए। तो हमारे मतलब के जो Multiples हैं जो 50 और 100 के बीच में है वो कौन-कौन से हैं, 60, 75 एंड 90। आप रफ में इस तरह से टेबल बना सकते हो। उसके बाद आपके लिए आंसर ढूंढना उतना ही आसान है। तो 50 और 100 के बीच में जो 15 के Multiples हैं वो क्या क्या हैं, 60, 75 एंड 90। अब क्वेश्चन 8 क्या है, between which multiples of 10 does 3486 lie. एक नंबर है 3486 हमें जो दिया गया है, और हमें अब ये बताना है कि ये 10 के Multiples कौन से दो Multiples हैं जिनके बीच में ये आता है। तो भाई 10 के Multiples मतलब 10 का जो टेबल हम लिखते हैं, 10 वन ज़ा क्या आता है 10, 10 टू ज़ा क्या आता है 20, तो 30, 40, 50 इस तरह से ये जो है ये सारे के सारे 10 के Multiples हैं। तो अब हमारे को क्या बोला गया है कि जो 3486 है 10 के कौन से दो Multiples के बीच में आता है। तो सीधी सी बात है भाई, 10 के Multiples के लिए ज़रूरी है कि एंड में ज़ीरो ज़रूर आएगा, तभी वो नंबर जो है 10 से डिवाइड होगा। तो 3486 से पहले कौन सा सा नंबर आता है जिसके एंड में ज़ीरो आता है, वो है 3480। और उसी तरह से 3486 के बाद में कौन सा नंबर आता है जिसके एंड में ज़ीरो लगता है, वो है 3490। सो जो दो Multiples हैं 10 के जिनके बीच में ये 3486 आता है वो है 3480 एंड 3490। ये हमारे आंसर हैं। अब अगला क्वेश्चन क्या है, write any 4 pairs of twin primes. 4 pairs of twin primes. अब पहली बात है ट्विन प्राइम्स का मतलब क्या हुआ। पहली इसमें इंपॉर्टेंट चीज़ ये आती है कि दो नंबर्स होंगे और दोनों को प्राइम होना ज़रूरी है, ठीक।
टू प्राइम नंबर्स मतलब दो नंबर्स दोनों ही प्राइम होने चाहिए, whose difference is two are called twin prime numbers. मतलब ऐसे दो प्राइम नंबर्स जिनको सब्ट्रैक्ट करें तो आंसर आना चाहिए टू, तो उनको हम ट्विन प्राइम कहते हैं। तो अब हम शुरू करते हैं टू से। टू तो प्राइम है, थ्री भी प्राइम है, पर इन दोनों को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो क्या आएगा आंसर वन, तो ये फिर ट्विन प्राइम नहीं कहे जाएँगे। अब आ जाओ, अगला प्राइम थ्री है, फिर फोर प्राइम नहीं है, फाइव प्राइम है, तो थ्री और फाइव इनको अगर हम सब्ट्रैक्ट करें तो आंसर आएगा टू। तो थ्री और फाइव जो है ये एक पेयर बन जाता है ट्विन प्राइम का। दोनों प्राइम नंबर्स हैं और दोनों को सब्ट्रैक्ट करने के बाद आंसर आता है टू। अब आगे चलो, फाइव एक प्राइम है, सिक्स नहीं है, सेवन प्राइम है, तो सेवन में से फाइव अगर सब्ट्रैक्ट करें तो भी आंसर टू आता है। तो अब अगला पेयर जो हमारे को ट्विन प्राइम्स का मिल गया है वो है फाइव और सेवन। इसके बाद सेवन तो प्राइम है बट एट नहीं है, नाइन नहीं है, टेन नहीं है, इलेवन है, बट इलेवन और सेवन का डिफरेंस फोर आता है तो ये ट्विन प्राइम नहीं है। इलेवन के बाद ट्वेल्व प्राइम नहीं है, थर्टीन है, और इलेवन और थर्टीन जो है ये प्राइम है और इन दोनों को अगर माइनस करें तो आंसर क्या आएगा टू। तो ये भी एक <clears throat> हमारे को पेयर मिल गया ट्विन प्राइम का। हमने टोटल कितने ढूँढने थे, हमने चार पेयर्स ढूँढने थे इस तरह के ट्विन प्राइम नंबर्स के। अब आगे चल लेते हैं, आगे इलेवन थर्टीन, थर्टीन के बाद फोर्टीन भी प्राइम नहीं है, फिफ्टीन भी नहीं है, सिक्सटीन भी नहीं है, सेवनटीन है, एटीन नहीं है, नाइनटीन है। तो नाइनटीन में से सेवनटीन माइनस करो तो क्या आया आंसर टू। तो ये है जी चौथा पेयर जो कि जिनका डिफरेंस टू है, तो इनको हम बोल सकते हैं ये जो चार पेयर्स हमारे को मिल रहे हैं three five, five seven, eleven thirteen and seventeen और nineteen, these are the example of twin prime numbers. Question number ten क्या है, which of the following numbers are co prime numbers. अब को प्राइम नंबर्स क्या हो गए? अब इसमें इंटरेस्टिंग चीज़ ये है कि दोनों नंबर को, अ, आपस में प्राइम होना ज़रूरी नहीं है, ठीक है। एक प्राइम भी हो सकता है, दूसरा कॉम्पोजिट भी हो सकता है को प्राइम होने के लिए। इसमें इंपॉर्टेंट क्या है कि two numbers are said to be co prime when they have only one as common factor.
मतलब दोनों का कॉमन फैक्टर वन होना चाहिए तो दोनों नंबर्स को हम को प्राइम बोल सकते हैं। अब जैसे इसमें एग्जांपल थ्री और फाइव का दिया है, वो भी देखो थ्री का भी कॉमन फैक्टर एक वन है और फाइव का भी फैक्टर जो है वो वन है, वो और ये दोनों में कॉमन है, क्योंकि थ्री का दूसरा फैक्टर थ्री है और फाइव का दूसरा फैक्टर फाइव है। तो पर कॉमन फैक्टर क्या है? वन है। अब इसमें से थ्री और फोर का एग्जांपल भी हम ले सकते हैं। थ्री का फैक्टर क्या है? थ्री और वन। फोर का फैक्टर्स क्या है? फोर, टू एंड वन, ये तीनों फैक्टर्स हैं, पर इनमें कॉमन फैक्टर क्या है? वन है। तो थ्री और फोर भी एक एग्जाम्पल है को प्राइम होने के। तो इसी तरह से आप बहुत सारे नंबर्स आप देख सकते हो जिनमें कॉमन फैक्टर जो है वन आपको मिल सकता है। फोर और फाइव भी है, फाइव और सिक्स भी है। तो ये सारे के सारे को प्राइम फैक्ट को प्राइम नंबर्स हम बोल सकते हैं इन लोगों को। अब पर हमारे को जो सम में दिया गया है वो कौन कौन से दिए गए हैं? अब सबसे पहला जो दिया गया है वो दिया गया है thirteen and fourteen. Thirteen and fourteen. अब पूछा गया ये क्या को प्राइम है? तो थर्टीन के फैक्टर्स क्या हैं, मतलब कौन से नंबर्स है जो थर्टीन को डिवाइड करते हैं? एक तो थर्टीन और एक वन, और इसके अलावा मेरे ख्याल कोई भी ऐसा नंबर नहीं है जो थर्टीन को डिवाइड करता हो। और फोर्टीन को कौन कौन से नंबर डिवाइड करेंगे? एक तो फोर्टीन करेगा और एक वन करेगा। इसके अलावा फोर्टीन को और कौन कौन से डिवाइड करते हैं? टू एंड सेवन। तो फोर्टीन के दो और फैक्टर्स भी हैं, टू एंड सेवन। पर इन दोनों के केस में कॉमन फैक्टर क्या है? सिर्फ और सिर्फ वन। तो इस वजह से ये दोनों को हम को प्राइम बोलेंगे, ये को प्राइम नंबर्स हैं, क्योंकि इन दोनों का जो कॉमन फैक्टर है वो वन है। इसके बाद अगले सम में आ जाओ एट एंड ट्वेंटी। अब इनमें एट का फैक्टर्स ढूंढो, एट कौन कौन नंबरों से डिवाइड होता है? एट, एट से होगा और वन से होगा, ये तो सिंपल है। इसके अलावा एट टू से भी होता है और फोर से भी होता है। और कोई नंबर है जिससे एट डिवाइड होता है? आंसर इज नो। अब आ जाओ ट्वेंटी पे। ट्वेंटी के कौन कौन से फैक्टर्स हैं? ट्वेंटी किस किस से डिवाइड होता है? एक तो ट्वेंटी से होगा, एक वन से होगा, इसके अलावा टू से होता है, टेन से होता है, फोर से होता है, फाइव से होता है। ये है। और कोई बचा? और कोई नहीं बचा। अब हम एट और ट्वेंटी के कॉमन फैक्टर्स ढूंढे तो कौन कौन से निकलते हैं? एक तो वन निकलता है, एक टू भी निकल रहा है, एक फोर भी निकल रहा है। तो इस केस में जो कॉमन फैक्टर्स हैं ये दोनों नंबर्स के मोर देन वन है, वन के अलावा और भी दो हैं, तो इसलिए ये को प्राइम नंबर्स नहीं हैं। इनको हम को प्राइम नहीं बोलेंगे बिकॉज इनके दोनों के आपस के जो कॉमन फैक्टर्स हैं वो वन से ज़्यादा हैं। हमें सिर्फ वन एक कॉमन फैक्टर चाहिए था। अब आ जाओ अगले इसमें, अगले सम में थर्टी वन एंड फिफ्टी नाइन, ये तो दोनों ही प्राइम नंबर हैं। थर्टी वन का भी अगर हम देखें तो एक तो थर्टी वन आता है, एक वन है, इसके अलावा थर्टी वन किसी से डिवाइड होता है, थ्री से नहीं होता, सेवन से भी नहीं होता, और इलेवन से भी नहीं होता, थर्टीन से भी नहीं होता, सेवनटीन फिर ये तो ऊपर चला गया ना, तो नहीं, इसके अलावा और कोई नहीं है, तो ये अपने आप में एक प्राइम नंबर है फिफ्टी नाइन। अब लास्ट क्वेश्चन टेंथ क्या है, which of the following numbers are co prime. वो यहाँ पे वर्ड प्राइम है यूज़ हुआ है, बट इसमें एक चीज़ इंपॉर्टेंट है कि इसमें दोनों नंबरों का प्राइम नंबर होना ज़रूरी नहीं है। इसमें जो डेफिनेशन है वो क्या बोलती है, two numbers are said to be co prime when they have only one as common factor. Three and five का एग्जाम्पल दिया है, नाइनटीन एंड ट्वेंटी का एग्जाम्पल दिया। अब इसमें देखोगे तो ट्वेंटी जो है वो कॉम्पोजिट नंबर है, वो प्राइम नंबर नहीं है, बट नाइनटीन और ट्वेंटी आपस में को प्राइम है, बिकॉज नाइनटीन के फैक्टर्स अगर देखोगे तो वो नाइनटीन और वन आता है, और ट्वेंटी के जो फैक्टर्स हैं वो क्या वन और ट्वेंटी तो है ही है, फोर और फाइव और टू और टेन आते हैं। तो उसमें इन दोनों के जो फैक्टर्स आ रहे हैं, जो भी आ रहे हैं, उनमें कॉमन फैक्टर सिर्फ वन है। वही सम्स करते हैं तो आपको समझ में आएगा मैं क्या कह रहा हूँ। हमारे को जो सबसे पहला जो ए पार्ट दिया वो क्या दिया, थर्टीन एंड फोर्टीन, और हमारे से पूछा गया है क्या ये को प्राइम है क्या। अब थर्टीन और फोर्टीन का, थर्टीन के पहले फैक्टर्स ढूंढ लेते हैं क्या क्या। थर्टीन का एक थर्टीन है और एक वन है, ये फैक्टर है। थर्टीन इन दो नंबरों से डिवाइड होता है। फोर्टीन के केस में फैक्टर्स क्या है, एक फोर्टीन होगा और एक वन होगा, और इसके अलावा टू से भी डिवाइड होता है, सेवन से भी डिवाइड होता है। तो फोर्टीन के जो फैक्टर्स हैं ज़्यादा हैं, पर कॉमन इन दोनों में फैक्टर्स कौन कौन से हैं, एक वन है और इसके अलावा कुछ भी नहीं है। तो इस वजह से थर्टीन और fourteen they are co prime numbers, ये को प्राइम की कैटेगरी में फॉल करते हैं। अब अगले बी पार्ट में आ जाओ, यहाँ पे हमें एट और ट्वेंटी दिया है। ए के फैक्टर्स ढूंढो, एट और वन तो सीधे सीधे हैं ही हैं, ठीक है, इनको तो सीधे लिख दिया करो, नंबर को और वन को, ठीक है। अब इसके अलावा वो टू से भी डिवाइड होता है, फोर से भी होता है, और कोई बचा नहीं, और कोई नहीं है। ट्वेंटी के केस में ट्वेंटी, ट्वेंटी से जाएगा, वन से जाएगा, इसके अलावा वो टू से जाता है, टेन से जाता है, डिवाइड होता है, फोर से होता है और फाइव से होता है। ये फैक्टर्स हैं। अब ट्वेंटी के केस में और एट के केस में जो कॉमन फैक्टर्स है वो क्या निकल के आ रहे हैं, वन, टू एंड फोर। तो इन दोनों के जो कॉमन फैक्टर्स हैं वो वन के अलावा और भी दो फैक्टर्स हैं जो कॉमन है, तो इसलिए ये को प्राइम नहीं गिने जाएंगे, ये को प्राइम नहीं माने जाएंगे। इसके बाद सी है थर्टी वन एंड फिफ्टी नाइन। अब थर्टी वन के जो फैक्टर्स हैं वो क्या है, एक तो वन और एक थर्टी वन, इसके अलावा थर्टी वन मेरा नहीं ख्याल किसी से डिवाइड होता, because thirty one is a prime number. उस तरह से फिफ्टी वन नाइन के वन और फिफ्टी नाइन है, ये दो फैक्टर हैं, और मेरे ख्याल से फिफ्टी नाइन भी प्राइम नंबर है, इसलिए फिफ्टी नाइन भी किसी और से डिवाइड नहीं होता है। तो कॉमन फैक्टर्स क्या निकल के आए, वन, तो ये को प्राइम है।
तो ये दोनों नंबर जो हैं को प्राइम हैं। अब इसके बाद लास्ट क्या है, 34 एंड 85। अब इस केस में 34 के जो फैक्टर हैं ढूंढो, पहले तो 34 और 1 तो सीधे सीधे लिख दो, फिर 2 और 17 है। इसके अलावा 34 4 से नहीं डिवाइड होता, 3 से नहीं डिवाइड होता, 7 से नहीं, मेरे ख्याल यही दो हैं, यही चार हैं। और 85 पे आ जाओ, 85 का एक 85 और एक 1 तो रहेगा ही रहेगा फैक्टर, नंबर अपने आप में फैक्टर है ही है नंबर का, और 1 तो रहेगा ही रहेगा। तो इसके अलावा ये 5 से डिवाइड होएगा तो 5 17 से 85 होता है, तो मेरा ख्याल है यही ये इसके भी फैक्टर्स रहने वाले हैं। इसके अलावा I don't think so और कोई होगा। 7 भी नहीं होता है, 11 तो बिल्कुल भी नहीं है, 13 भी नहीं होगा बिकॉज 17 आ रहा है, ठीक है, यही होंगे। अब कॉमन फैक्टर्स पे आ जाओ, इनके कॉमन फैक्टर्स क्या हैं, एक तो 1 और एक 17, तो फिर ये को प्राइम नंबर्स नहीं है बिकॉज इनके जो फैक्टर्स हैं 1 के अलावा और भी एक है फैक्टर जो कि 17 है इस केस में, तो then it will not be called as a co prime number. With this we have come to end of this worksheet. अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा, कुछ सजेशंस देने हो तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर दीजिएगा ताकि अपने आप को मैं इम्प्रूव करूं। बाकी शेयर करिए सो that ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसके साथ जुड़ सकें, और जिन लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ कर लीजिए। एंड एज यूजुअल जो मैं एंड में बोलता हूँ, thanks for watching till the end, because ये मेरे ख्याल से वैसे ही बहुत बड़ी बड़ी वीडियो बन चुकी है, मेरे ख्याल से एक घंटे के करीब हो गई होगी ये video. Thank you very much for watching.